Hello my dear students, आप सभी के लिए एक और नई वैकेंसी निकल कर आ रही है। वो कहाँ से निकली है? NPCIL rawatbhata से। Nuclear power corporation of India limited Rawatbhata Rajasthan से एक वैकेंसी निकल कर आती है और ये वैकेंसी हमारे आईटीआई एस्पिरेंट्स के लिए है मेनली। पहले तो ये जान लीजिए कि इस पोस्ट का नाम क्या है। ये पोस्ट आपकी निकल के आती है हमारी स्टाइपेंडरी ट्रेनी के नाम से है भाई। जी हाँ, याद रखिएगा स्टाइपेंडरी ट्रेनी के नाम से है। इसमें दो टाइप की पोस्ट है, एक ऑपरेटर के लिए और दूसरी आपकी स्टाइपेंडरी ट्रेनी ही मेंटेनर के लिए। जो हमारी ये ऑपरेटर वाली पोस्ट है इसमें सिर्फ हमारे ट्वेल्थ वाले भी अलाउड हैं। जी हाँ, जिन्होंने आपकी ट्वेल्थ विद साइंस बैकग्राउंड से की हुई है वो, और जो हमारी ये मेंटेनर वाले हैं इसमें हमारी आईटीआई मैंडेटरी है। पूरी इंफॉर्मेशन मैं आपको यहाँ पे डिटेल में देने वाली हूँ। नंबर ऑफ वैकेंसीज सही है, अच्छी खासी है अगर बोलूं तो। यहाँ पर पहले वैकेंसीज बता दूं, टोटल आपकी 279 वैकेंसीज निकली है। टोटल कितनी है? 279 है। इस 279 में से भी अगर मैं आपको बताऊं कि यहाँ पर हमारी जो ऑपरेटर की है एक सौ बावन और एक सौ बावन है प्रेजेंट और एक है हमारी बैकलॉग, यानी कि जो पुरानी वैकेंसी निकली थी उसमें खाली रह गई है पोस्ट और वो एक उसमें से ऐड हुई है। यानी ऑपरेटर के लिए अगर टोटल बात करूं तो एक सौ तिरपन वैकेंसीज है और यही अगर मैं मेंटेनर के लिए बात करूं तो मेंटेनर की टोटल एक सौ छब्बीस वैकेंसीज। ये जो एक सौ तिरपन है इसमें हमारे ट्वेल्थ वाले कैंडिडेट्स और जो ये एक सौ छब्बीस वाले हैं इसमें हमारे कौन से, हमारे आईटीआई कैंडिडेट्स अलाउड हैं। ठीक है, देखिए फिर इसके बाद नेक्स्ट अगर मैं यहाँ पर आपकी बात करूं तो नेक्स्ट आपकी ये, ये उसने कौन कौन सी आप ट्रेड अलाउड है उसकी बात की है भाई। ये मैं अपने मेंटेनर पर ही आ गई सीधा। मेंटेनर में इलेक्ट्रीशियन वालों की टोटल अट्ठाईस, फिटर की फिफ्टी फोर है, अच्छी खासी है। इलेक्ट्रॉनिक्स की, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक जिसे कहते हो चौदह, इंस्ट्रूमेंटेशन छब्बीस, टर्नर की दो और वेल्डर की भी दो, और टोटल हो गई वही आपकी एक सौ छब्बीस। ये आप लोग देख लीजिएगा कि आईटीआई इलेक्ट्रीशियन से हो, मेंटेनर से, फिटर से हो, टर्नर से हो, या फिर आप अपने इंस्ट्रूमेंटेशन से हो, जिस जिस ट्रेड में ये आपकी कुछ लगभग छह सात आपकी ट्रेड अलाउड है, वैकेंसीज भी ठीक ठाक सी हैं। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट बात रही। फिर इसके बाद अगर मैं यहाँ पर आपको बताऊं, यहाँ पर उसने आपकी पीडब्ल्यूडीज वालों के लिए आपकी कुछ स्पेसिफिकेशंस बताई हुई हैं। फिर इसके बाद नेक्स्ट जो है वो मैं आपको यहाँ पर एक सेकेंड, ये है आपकी मेन, जी हाँ ये देखिए ये उसने मेंशन किया भी हुआ है कौन कौन सी। सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर हमारी ऑपरेटर के लिए क्या क्या चाहिए। अब है कि क्या आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। एलिजिबिलिटी में बात करूं तो ऑपरेटर के लिए आपको टेंथ प्लस टू आपकी स्पेशल सब्जेक्ट्स यानी कि आपके फिजिक्स केमिस्ट्री वगैरह, मैं फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथ पीसीएम होना चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर उसने ये भी बोला है कि एसएससी यानी कि टेंथ में आपके पास इंग्लिश एक सब्जेक्ट होना भी जरूरी है, ये भी याद रखिएगा। फिर अगर मैं यहाँ पर आ जाऊं अपने मेंटेनर के लिए, तो मेंटेनर के लिए यहाँ पर आपकी ये याद रखिएगा एसएससी टेंथ जो है वो 50% मार्क्स के साथ, अगर आपका 49.8% मार्क्स भी आ रहे हैं तो भी आप अलाउड नहीं होंगे। 50% मार्क्स क्राइटेरिया मैंडेटरी है दसवीं में। टेंथ में आपका पीसीएम होना चाहिए, याद रखिएगा। फिर उसने क्या कहा, मैथ इंडिविजुअल यहाँ पर, फिर उसने बोलता है कि और एंड है, याद रखिएगा दो ईयर की आईटीआई सर्टिफिकेट रिलेटिव ट्रेड में, जिस ट्रेड के लिए जा रहे हो उसमें दो साल की आईटीआई, ये भी जरूरी है, दो साल की आईटीआई। उसने यहां पर बोला है कि अगर आपकी आईटीआई दो साल से कम की रहती है तो आपके पास वर्किंग एक्सपीरियंस होना चाहिए, ये याद रखिएगा। आपके पास अगर आपकी आईटीआई पूरे दो साल की नहीं है, आईटीआई का सर्टिफिकेट, तो एक साल का वर्किंग एक्सपीरियंस होना चाहिए। एक साल का वर्किंग एक्सपीरियंस है तो भी आप अलाउड हो जाएंगे, ये याद रखिएगा। फिर उसके बाद नेक्स्ट, अगर यहां पर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात में आऊं तो यहां पर अभी मैं आपको बताऊंगी सिलेक्शन प्रोसेस कई तरीकों पे है। तो इसके लिए यहां पर कुछ पहले फिजिकल स्टैंडर्ड भी आपके आपके फिजिकल स्टैंडर्ड भी फुलफिल होने चाहिए। वो क्या क्या कि आपकी मिनिमम हाइट 160 सेंटीमीटर और मिनिमम वेट साढ़े पैंतालीस किलो होना चाहिए, ये याद रखिएगा। फिर इसमें आपका रहता है कि मैडम पे स्केल क्या है। जी हाँ, ये भी बता दूं, पे स्केल की बात करूं तो पे स्केल आपका कब से भाई, आपका वो यहाँ पे दो साल की ट्रेनिंग रहेगी, सिलेक्शन के बाद दो साल की ट्रेनिंग रहेगी। तो सिलेक्शन अगर आपका हो जाता है तो एक साल, पहले साल में जो आपको ट्रेनिंग के दौरान मिलेंगे वो बीस हजार रुपए महीना मिलेंगे। फिर दूसरे साल में बाईस हजार रुपए पर पर मंथ। फिर उसके बाद कहता है कि जब आपकी ये दो साल की ट्रेनिंग पूरी हो जाएगी तो हो सकता है आपको technician B grade, technician B grade पर आपकी परमानेंट हायरिंग कर लें। उसने इस पे ये लिखा है कि ये इस पर विचार किया जाएगा, कंसीडर किया जाएगा, ये याद रखिएगा। और तब आपका जो पे स्केल बनेगा, अच्छा खासा पे स्केल आता है, ये देखिए, तब आपकी जो सैलरी बनेगी वो बत्तीस हजार पांच सौ पचास, बत्तीस हजार पांच सौ पचास। और उसमें या उसके अलावा ये तो बेसिक रहेगी, लेकिन उसके अलावा उसमें ये कुछ अलाउंसेस भी एड ऑन करेगा। ये तो बेसिक पे मैंने आपको बताई है, पे प्लस डीए, और डीए उसने बोला है कि वो वेरी करेगा आपकी को कौन सी जगह है, ऑब्वियसली ये हर बार वेरी करता है। फिर उसके बाद ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस देने हैं नहीं देने, leave travel allowances, house rental, HRA जिसे हम कहते हैं, ये अलाउंसेस आपकी वहां लोकेशन के हिसाब पर ही डिसाइडेड होंगे, बट बत्तीस हजार पांच सौ पचास तो आपके मिनिमम बनेंगे ही बनेंगे। ये अलाउंसेस आपके डिपेंड करेंगे भाई, ठीक है। फिर इसके बाद यहां पर आ जाते हैं मैडम एज क्या है। एज अगर मैं जनरल की बात करूं तो 18 से 24 साल, चाहे मेंटेनर के लिए जा रहे हो चाहे ऑपरेटर के लिए जा रहे हो, दोनों के लिए 18 से 24 साल की आपकी उम्र होनी चाहिए, ठीक है। और एज जो काउंट होगी वो आपकी 11/9/2024 तक, 11/9/2024, यानी कि जो आपकी फॉर्म फिल करने की स्टार्टिंग डेट थी ना, ये वाली फॉर्म फिल की मैंने आपको बताया भी था यहाँ पर कि फॉर्म फिल आपका कब से स्टार्ट होगा, आपको बता दूं अब 22 तारीख से लेकर 22 अगस्त, जी हाँ 22/8/2024, ये पहले एडवर्टाइजमेंट आ चुका है आपको बता, लेकिन फॉर्म जो है वो 22 तारीख से भरे जाएंगे। 22 अगस्त 2024 से लेकर 11 सितंबर 2024 तक, 11 सितंबर 2024 तक आपके ये फॉर्म भरने का प्रोसेस चलेगा, याद रखिएगा, ठीक है। अच्छा, इसके बाद अब मैं नेक्स्ट अगर आपको बताऊं, ये तो आपको मैंने बता दिया एज रिलैक्सेशन आपकी कास्ट के अकॉर्डिंग रहेगा, एज रिलैक्सेशन आप कास्ट के अकॉर्डिंग आपको रहेगा, याद रखिएगा सारे सर्टिफिकेट्स होने चाहिए। फिर बात आती है मैडम यहाँ पर पोस्टिंग कहाँ कहाँ होगी। पोस्टिंग हालांकि उसने ये बोला है कि आपके NPCIL के रावतभाटा वाले प्लांट में ही होगी, रावतभाटा राजस्थान में। हम ये, और जो भाई इलेक्ट्रिकल वाले कैंडिडेट्स हों वो हम जब पावर सिस्टम पढ़ते हैं तो उन्हें पता भी होगा, हम अपने रावतभाटा के प्लांट के बारे में पढ़ते हैं। न्यूक्लियर पावर प्लांट आता है, रावतभाटा की खासियत भी है, बताइएगा ऑफलाइन कमेंट करके कि रावतभाटा के न्यूक्लियर पावर प्लांट की क्या खासियत है, मैंने पढ़ाया हुआ है ये। अच्छा ठीक है, चलिए फिर इसने यहाँ पर आपको क्या बोला, यहाँ पे दो साल की ट्रेनिंग रहेगी, सिलेक्शन आपका ज्यादातर जो आपका जॉब रहेगी वो रावतभाटा में ही रहेगी राजस्थान में, लेकिन उसने कहा है कि अगर जरूरत पड़ी तो हम NPCIL के अनदर प्लांट्स में भी भेज सकते हैं, जैसे पीछे अभी NPCIL नरोड़ा में, NPCIL नरोड़ा में आपकी वैकेंसी निकली थी, वो नंबर ऑफ वैकेंसीज बेशक कम थी, लेकिन वहां पर अगर जरूरत हुई तो, अगर जरूरत हुई तो आपको नरोड़ा या जो और भी हमारे न्यूक्लियर पावर प्लांट है वहां पर भी आपको पोस्ट कर सकता है। मेनली रावतभाटा में ही रहेगी, राजस्थान में ही।
ठीक है। अच्छा, फिर इसके बाद यहाँ पर आपकी बात आती है कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या है मैडम। फिर अब आपका आता है सिलेक्शन प्रोसेस। यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस ऑपरेटर और मेंटेनर दोनों के लिए अलग अलग है। सुनिएगा कैसे। ऑपरेटर के लिए सबसे पहले आपका स्टेज वन का प्रिलिमिनरी टेस्ट होगा, फिर दूसरा एडवांस टेस्ट होगा, फिर फिजिकल टेस्ट है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। मतलब चार स्टेज है। हालांकि पेपर जो है वो स्टेज वन स्टेज टू वाला एक ही दिन होगा, वो एक ही टाइम पर करना होगा, ये अभी मैं बताऊंगी। लेकिन सुनिए, इसने चार स्टेजेस में बोला है। पहला पेपर प्री टेस्ट, फिर एडवांस टेस्ट, फिर आपका ऑपरेटर वालों के लिए है ये, फिर आपका फिजिकल टेस्ट होगा, फिर आपका डीवी फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट है मतलब। फिर लेकिन अगर मैं आपके यहाँ पर हमारे मेंटेनर की बात करूं, आईटीआई वालों की, तो उनके लिए यहां पर क्या है कि आपका प्री होगा, फिर आपका एडवांस टेस्ट स्टेज टू, लेकिन फिर आपका फिजिकल, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट भी, डीवी भी, और फिर एक स्किल टेस्ट। जी हाँ, स्किल टेस्ट का डिफरेंस है, स्किल टेस्ट ऑपरेटर वालों को नहीं देना, मेंटेनर वालों को देना होगा। और अब बात आई कि पेपर मैडम ऑनलाइन होगा, ऑफलाइन होगा, रिटर्न होगा या आपका मतलब ओएमआर शीट बेस्ड होगा या सीबीटी होगा, तो उसने यहां पर लिखा है कि दोनों में से कोई भी हो सकता है, वो आपका बोर्ड खुद डिसाइड करेगा, दोनों के लिए है, ओएमआर भी हो सकता है या सीबीटी भी हो सकता है, ठीक है, याद रखिएगा। अच्छा, फिर इसके बाद यहां पर कि मैडम अब ये पेपर होना कैसे कैसे है, क्योंकि स्टेज वन और स्टेज टू दोनों को देना है, तो उसने क्या कहा, स्टेज वन एक घंटे की होगी, फिर स्टेज टू आपकी दो घंटे के लिए है। अच्छा, स्टेज वन जो है वो सभी के लिए कॉमन रहेगा। स्टेज वन में अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो पचास क्वेश्चन रहेंगे। सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, स्टेज वन जो आपका प्री टेस्ट है उसमें आपके पचास क्वेश्चन रहेंगे, बीस मैथ के, बीस साइंस के और दस आपकी जनरल अवेयरनेस के लिए। सही हो गया तो तीन नंबर मिलेंगे और अगर क्वेश्चन गलत होता है तो नेगेटिव मार्किंग भी है, वो भी आपकी किसकी, एक नंबर की, एक नंबर यानी कि वन बाय थर्ड की नेगेटिव मार्किंग है, याद रखिएगा। अच्छा, फिर इसके बाद ये जो काम करना है ये सारा आपको एक घंटे में करना है, पचास क्वेश्चन। फिर ये नहीं है कि आप लोग सोचें कि भाई मेरा ये वाला स्टेज वन निकलेगा तभी मैं स्टेज टू के लिए जाऊं, नहीं, आपकी जिनका स्टेज वन होगा उसी के बाद स्टेज टू भी, एडवांस टेस्ट भी सभी को देना है। एडवांस टेस्ट भी आपका यहाँ पर सभी को देना है। वो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर अगर मैं बात करूं ये स्टेज टू एडवांस जो है वो दो घंटे का है। वो कितना? दो घंटे का है। यहाँ पर बताऊं, ये जो ऑपरेटर वालों के लिए है, यहाँ पर अलग हो जाएगा, बता दूं ऑपरेटर वालों के लिए जो ये आपका स्टेज टू में सिलेबस रहेगा वो आपका जो आ, आ, आपका एचएससी या फिर आईएससी बोर्ड वाला, मतलब बारहवीं वाला सिलेबस रहेगा। लेकिन इसमें अगर मैं बात करूं तो मेंटेनर वालों के लिए, मेंटेनर वालों का स्टेज टू में जो एडवांस टेस्ट है उसमें उनके अपने ट्रेड से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। ठीक है भाई, कितने ट्रेड से संबंधित। तो ये भी अगर मैं बात करूं इसमें भी कितने पचास ही क्वेश्चन होंगे। स्टेज टू में भी पचास ही क्वेश्चन होंगे। वही है कि आपका एक क्वेश्चन सही तो तीन नंबर, गलत तो एक नंबर कट जाएगा, वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग है। फिर इसके बाद अगर बात करूं यहां पर तो इसमें ये याद रखिएगा, लेकिन उसमें आपको स्टेज वन में एक घंटा मिल रहा था, स्टेज टू में दो घंटे मिलेंगे। अच्छा, फिर बात आती है कि स्टेज वन और स्टेज टू मेरिट लिस्ट की जब बात आती है तो आपको बता दूं, जब ये पेपर आप क्वालिफाई करेंगे तब उसके बाद आपको डीवी वगैरह के लिए बुलाया जाएगा। लेकिन इसमें बताऊं जो मेरिट लिस्ट बनेगी वो सिर्फ इस एडवांस स्टेज टू के आधार पर बनेगी। मेरिट लिस्ट सिर्फ स्टेज टू के आधार पर बनेगी। स्टेज वन जो है वो आपकी क्वालिफाइंग नेचर की है, ठीक है। Stage one is of qualifying nature, आपको उसको सिर्फ क्वालिफाई करना है। फिर स्टेज टू के बिहाफ पे आपकी यहां पर क्या है, आपकी याद रखिएगा कि लिस्ट जो बनेगी उसी के बिहाफ पर रहेगी, ठीक है। फिर, फिर इसके बाद यहां पर ये पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए। फिर उसके बाद यहां पर कह रहा है कि आपके पास क्या क्या ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स, अगर आप पेपर निकाल लेते हैं तो आपके पास क्या क्या ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। एक तो आपका टेंथ की मार्कशीट हो प्रॉपर, टेंथ की मार्कशीट होनी चाहिए। फिर उसके बाद वहां पर स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट, ये दोनों आपके एज अ डीओबी का काम करेंगे। फिर उसके बाद आपका जो भी आईटीआई का सर्टिफिकेट है वो होना चाहिए। फिर उसके बाद यहाँ पे अगर आप एक्सपीरियंस दिखाते हो तो प्रॉपर एक्सपीरियंस लेटर होना चाहिए। अगर आपका कोई कैटेगरी का है तो कैटेगरी का भी आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास उसने वहां पर प्रॉपर आपके पास होने जरूरी हैं। और अगर आप कोई एक्स्ट्रा रिजर्वेशन में जाते हैं, जैसे कि पीडब्ल्यूडी या फिर आप पूर्व सैनिक के तहत अपना रिजर्वेशन लेना चाह रहे हैं, तो उसके भी आपके पास प्रॉपर सबूत होने मैंडेटरी है, ठीक है भाई। अच्छा, ये अब फिर है कि अप्लाई कैसे करना है, तो याद रखिएगा, फिर बता दूं, अप्लाई करने के लिए npcilcareer.co.in इस ऑफिशियल साइट से अप्लाई करेंगे आप। और यहां पर 22 अगस्त से लेकर आपकी 11/9 तक आप इसका फॉर्म अप्लाई करेंगे। और फीस भी बता दूं, यहां पर सिर्फ और सिर्फ जनरल कैटेगरी के बॉयज की, जी हाँ, मेल कैंडिडेट, वो भी जनरल कैटेगरी के, उनके लिए सौ रुपए की फीस है। Female candidate, S C S T, EWS, PWD वाले, ये सारे इनके लिए कोई भी फीस नहीं है, इनके लिए कोई भी फीस यहां पर रुकेगा नहीं है। ये देखिए, मैं आपको दिखा भी दूं, ये लिखा हुआ है, उसने बताया है कि आपको यहाँ पर ये जो फीस है, उसने लिखा है कि सिर्फ male applicants belonging to general और ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैटेगरी, इनको देना होगा। जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी, इनको एक सौ रुपए की फीस देनी होगी। SC, ST, PWD, ex serviceman, female candidate और जो एनपीसीआईएल के ऑलरेडी कार्यकर कार्य जो भी एम्प्लॉयज हैं उनको कोई भी फीस नहीं देनी है, उनके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, ये याद रखिएगा। ठीक है भाई। अच्छा, और साथ ही साथ उसने यहाँ पर बोला कि आपकी कोई भी कोई भी यहाँ पर आपकी आ, अगर कोई भी आप कहें कि ऑफलाइन अप्लाई कर सके कि हम NPCIL rawatbhata के ऑफलाइन सेंटर पर जाकर अप्लाई कर दें, नहीं, सिर्फ ऑनलाइन ही एप्लीकेशंस आपसे लिए जाएंगे। ठीक है भाई, ये थी आपकी NPCIL rawatbhata के बारे में पूरी जानकारी। ये ना कुछ ऐसी वैकेंसीज होती हैं जो आपकी थोड़ी थोड़ी वैकेंसीज निकलती रहती हैं, बच्चों को जानकारी नहीं मिलती है, जिस वजह से आप अपनी गवर्नमेंट जॉब पक्की नहीं कर पाते। तो मेरी कोशिश है कि चाहे कोई छोटी वैकेंसी हो, बड़ी वैकेंसी हो, इलेक्ट्रिकल की हो, मैकेनिकल की हो, सिविल की हो, आईटीआई हो, डिप्लोमा हो, डिग्री हो, सबके लिए कोई जितनी भी इंफॉर्मेशन है इंजीनियरिंग से संबंधित आपको देती रहूं। तो उसके लिए आपको मेरे साथ जुड़े रहना है इसी KGS engineers यूट्यूब चैनल पर, और इलेक्ट्रिकल की डेली तीन बजे इसी चैनल पर क्लास चलती है, उससे आप मेरे साथ जुड़ सकते हो। ठीक है, तो चलिए ऐसी अपडेट के लिए मेरे साथ जुड़े रहिएगा इसी चैनल पर। अगर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा KGS engineers JEE पे। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट अपनी यूट्यूब क्लास में तीन बजे। Thank you very much.